नमस्कार दोस्तों आज हम आपको जैपूर घूमने की दस बहतरीन जगहों के बारे में जानकारी देंगे राजस्तान में स्थित जैपूर जिसे पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है ये अपने किलो और मनमोहक द्रिश्यों के लिए पूरे विश्व भर में प्रसिद है नमब दस पर है जैपूर में स्थित जंतर मंतर वैदशाला का निर्मान 1734 में राजा सवाई जैसिंग द्वितिय ने करवाया था इसको युनेस को विश्व धरोहर की सूची में भी शामिल किया गया है इस वैदशाला का उप्योग आजवी ब्रमान से संबंधित अबधारनाओं के बारे में जानने के लिए किया जाता है नमब नौ है जैगर किला इस विश्व प्रसिद किले का निर्मान राजा सवाई जैसिंग ने वर्ष 1726 में करवाया था यह किला लगभग 400 मीटर की उचाई पर बनाया गया है इस किले को बनाने का उद्देश आसपास के शासकों के बढ़ते प्रभाव को रोकना और उनसे अपनी रक्षा करना था नमब आठ पत्रिका गेट यह सबसे खुबसूरत स्थानों में से एक है जैपूर के जवाहरलाग नहरू मार्ग स्थित जवाहर सकल पर बना है जैपूर में यह नौवा दर्वाजा है इसके हर स्थंब पर राजस्थान राज्य के हिस्सों को चितरित किया गया है नमब साथ नाहरगड किला इस किले का निर्मान वर्ष 1734 में किया गया था यह किला एक पहाई पर बना हुआ है जिस पर इसकी दीवारे भी फैली हुई है यह किला भारत में सबसे उचे किलो में से एक है इस किले की उचाई लगभग 1722 मीटर है नमब 6 गलताजी मंदिर इस मंदिर का निर्मान सोलहवी शताबदी में दीवान राव कृपाराम द्वारा करवाया गया था मंदिर की छटों पर खूबसूरत नककाशी देखने को मिलती है इस भव्य धार्मिक स्थान के अंदर भी कई अन्य मंदिर भी है जिनमें मुख्य मंदिर हनुमान जी को समर्पित है नमब 5 पर है जल महल जैपूर के मांसागर जील के मध्य स्थित प्रसिध हैतिहासिक महल है अरावली पहाडियों के गर्ब में स्थित यह महल जील के बीचों बीच बना है इसके निर्मान के लिए राजपूत शैली से तैयार की गई नौकाओं की मदद ली गई थी नंबर चार सिटी पहलेस राजस्थानी वह मुगल शैलियों की मिश्रित रचना है भूरे संगमर्मर के स्थंभों पर सुन्दर नककाशी की गई है पहलेस में एक संग्राहलय है जिसमें राजस्थानी पोशाकों वह मुगलों तथा राजपूतों के हथियार का बढ़िया सं नंबर तीन एलबर्ट हॉल संग्राहलय यह राजस्थान का सबसे पुराना संग्राहलय है इस संग्राहलय में कई पुराने चित्र, दरियां, हाथी दांत, कीम्ती पत्थर, धातू, मूर्तियां, रंग बिरंगी कई वस्तुएं देखने को मिलती है नंबर दो आमेर किला इ शीष महल और सुख महल जैसी नायाब और खुबसूरत इमारते मौजूद है नंबर एक हवा महल इसका निर्मान लाल चंद उस्ताद्वारा किया गया है इस पांच मंजिला महल को लाल और गुलावी बलुआ पत्थर से बनाया गया था प्राचीन काल में राजपूतों के परिवार गर्मी के दिनों में ठंडी हवा का आनंद उठाने के लिए इसी महल में निवास करते थे अगर आपको विडियो पसंद आया तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें